Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सुपर टेस्टी, बहुत ही क्रीमी, मज़ेदार सी फिरनी की रेसिपी। इसे बनाते वक्त हमने मिल्क पाउडर, मावा या फिर क्रीम का इस्तेमाल ही नहीं किया, लेकिन इसे इतना बढ़िया और क्रीमी टेक्सचर देने के लिए हमने एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया है। वो सीक्रेट इंग्रेडिएंट क्या है वो तो आपको इस वीडियो को देखने के बाद ही पता चलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फिरनी बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक मोटे तले का बर्तन ले लेना है और उसमें हम ऐड करेंगे full cream दूध। तो यहाँ पर हम टोटल एक लीटर full cream दूध का इस्तेमाल करने वाले हैं, लेकिन अभी हमें पैन में बॉईल करने के लिए सिर्फ पौना लीटर यानी कि 750 ml दूध ही ऐड करना है। बाकी का दूध जो है उसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। तो हमने जो पौना लीटर दूध इसमें ऐड किया है इसमें हम हाई फ्लेम पर एक उबाल आने देंगे। और अब हमने यहाँ पर लिए हैं चार टेबलस्पून चावल। आप यहाँ पर कोई से भी चावल ले सकते हैं, बासमती चावल ले लें, खीर के ले लें या फिर घर में रेगुलर जो चावल इस्तेमाल करते हैं उसे भी आप ले सकते हैं। तो चार टेबलस्पून चावल को पानी से अच्छे से धोकर हमने एक घंटे के लिए भिगो दिया था। और अब इन सोक किए हुए चावल को हमें मिक्सी जार में ऐड करके दरदरा पीस लेना है। तो इसमें दो टेबलस्पून पानी ऐड करके इसे पीस लेंगे। और अब हमने जो बाकी का दूध रखा है, यानी कि हमने एक लीटर में से जो ढाई सौ एम एल दूध रखा हुआ था उसे हमें एक बर्तन में ऐड कर देना है। और इसी के साथ हमें इसमें ऐड करना है आज का हमारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट। तो हम इसमें ऐड करेंगे एक tablespoon vanilla custard powder. तो ये जो custard powder है इसे हम दूध के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रह जाए, इस तरह हमें इसे अच्छे से मिला लेना है। और अब हमने जो चावल दरदरे पीस कर रखे हुए हैं उसे हमें इसमें ऐड कर देने हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि चावल का हमें बिल्कुल भी फाइन पेस्ट नहीं बनाना, इस तरह से हमें इसे दरदरा ही रखना है। तो इस तरह से हमें पीसे हुए चावल और दूध का एक घोल बनाकर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने जो दूध बॉईल करने रखा हुआ है उसमें हाई फ्लेम पर एक उबाल आ चुका है। तो इसे हम एक बार चला लेंगे और अभी भी हमें गैस की फ्लेम को हाई रखना है। और इस स्टेज पर हमें इसमें ऐड कर देना है हमारा तैयार किया हुआ चावल और दूध का घोल। तो ऐड करने से पहले हम इसे एक बार चला लेंगे ताकि चावल के जो दाने नीचे बैठ गए हैं वो इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए।
तो चावल और दूध का घोल ऐड करने के बाद हमें इसे लगातार चलाते हुए तब तक पकाना है जब तक कि हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल ना आ जाए, यानी कि इसमें दूसरा बॉईल आने तक हमें इसे हाई फ्लेम पर पकाते रहना है। तो जैसे ही इसमें एक उबाल आने लगेगा हमें गैस की फ्लेम को लो कर देना है और लो फ्लेम पर हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि हमारा जो दूध है उसका एक चौथाई हिस्सा रिड्यूस ना हो जाए और हमने जो चावल ऐड किए हैं वो चावल पूरी तरह कुक ना हो जाए। तो इसे हम इस तरह से आधा कवर करके पकाएंगे। इसे हमने पूरी तरह कवर करके नहीं पकाया, नहीं तो दूध ओवरफ्लो हो जाएगा। तो इस तरह से लो फ्लेम पर पकने के दौरान हमें इसे बीच-बीच में चेक करते रहना है ताकि दूध नीचे तले में ना लगे। तो हर पाँच मिनट में हमें इसे चलाते रहना है। तो चम्मच को बर्तन के तले तक लगाते हुए हम इसे चलाएंगे और इसकी दीवारों पर जो मलाई लगी होती है उसे हमें चम्मच से तोड़कर इसके सेंटर में ऐड करते रहना है। अच्छे से इसे चला लेंगे ताकि दूध नीचे ना लगे और फिर से हमें इसे कवर कर देना है और इसे तब तक पकाना है जब तक कि चावल कुक ना हो जाए। तो कवर करते वक्त फिर से ध्यान रखेंगे कि इसे पूरा कवर नहीं करेंगे, आधा कवर कर देंगे। तो इसे लो फ्लेम पर पकते हुए 20 मिनट हो चुकी है और आप देखेंगे कि हमने इसमें जो दूध ऐड किया है उसका एक चौथाई हिस्सा रिड्यूस हो गया है और इसी के साथ हमने जो चावल ऐड किए हैं वो भी अच्छे से कुक हो गए हैं। तो इसे एक बार चला लेंगे और इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो हमने यहाँ पर सात टेबलस्पून चीनी ली है। अगर आप कम मीठा रखना चाहते हैं तो चीनी की क्वांटिटी कम कर सकते हैं। इसी के साथ हमें इसमें फ्लेवर के लिए हाफ टी स्पून इलायची पाउडर ऐड कर देना है। इसे अच्छे से मिला लेंगे और चीनी इलायची पाउडर ऐड करने के बाद हम इसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे। तो हमने इसे पाँच मिनट के लिए और पका लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। इसी के साथ हमारी फिरनी बन चुकी है। आप देख सकते हैं कि कितनी परफेक्ट इसकी कंसिस्टेंसी आई है। और अब हम इसे रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा करने के बाद दो से तीन घंटे के लिए फ्रीज़ में रख देंगे। तो हमने इसे तीन घंटों के लिए फ्रीज़ में रख दिया था और अब हम इसे सर्व करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितनी मज़ेदार हमारी फिरनी बनकर तैयार हुई है और कितना बढ़िया इसका टेक्सचर आया है। तो इस तरह सिर्फ बेसिक Ingredients का इस्तेमाल करके आप बहुत ही बढ़िया फिरनी बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसे सर्व करने के बाद हम इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।